Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में लेकर आया हूं RRB में पूछे गए प्रश्न। तो जितने भी प्रश्न कराऊंगा सभी प्रश्न 2017 या फिर 2018 के हैं, तो ज़्यादा पुराने प्रश्न नहीं हैं। सभी प्रश्न RRB में पूछे गए हैं और 17 और 18 के प्रश्न हैं। तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए, आपके कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आगे भी पूछे जा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है आपका, एक गांव में 200 में से 111 साक्षर हैं। साक्षर का मतलब है दोस्तों पढ़े लिखे हैं। कितने लोग? 111 लोग। गांव के अशिक्षित लोगों का प्रतिशत क्या है? गांव में कितने लोग हैं दोस्तों? गांव में है 200 लोग। 200 में से क्या है? 111 लोग साक्षर हैं। कितने लोग? 111 लोग साक्षर हैं। साक्षर का मतलब दोस्तों क्या है? पढ़े लिखे। जब 200 में से 111 पढ़े लिखे हैं तो अनपढ़ कितने होंगे? 89 अनपढ़ होंगे। ठीक है दोस्तों, पूछ क्या रहा है कि अशिक्षित, अशिक्षित मतलब अनपढ़ लोगों की संख्या पूछ रहा है, वो भी प्रतिशत में। क्लियर है? अनपढ़ लोग कितने हैं, अशिक्षित लोग कितने हैं दोस्तों? 89। कितने में से हैं? टोटल व्यक्ति 200 हैं, 200 में से हैं। प्रतिशत में पूछ रहा है तो क्या करेंगे? 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब यहाँ पर दो जीरो से दोस्तों आपके ये दो जीरो कट जाएंगे। दो से इसे कटाऊंगा, ये दो से आठ कट जाएगा चार बार में, फिर दो से चार बार में कट जाएगा आठ, एक बचेगा नहीं जाएगा तो दशमलव लग जाएगा। कितना हो जाएगा? दस, दो पच्चीस दस, चौवालीस दशमलव पाँच। अशिक्षित लोगों का प्रतिशत क्या है? चौवालीस दशमलव पाँच है। ये आपके क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर है। चौवालीस दशमलव पाँच बी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों आपके क्वेश्चन का सही आंसर। उम्मीद करता हूं सभी को प्रश्न बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, 60 छात्रों की एक कक्षा में 60% छात्र लड़के हैं। यदि 25% लड़कियां साइकिल द्वारा स्कूल जाती हैं तो ऐसी लड़कियों की संख्या कितनी है जो साइकिल से स्कूल नहीं जाती हैं? ये प्रश्न भी RRB NTPC का है 2017 का। ठीक है दोस्तों, टोटल कितने छात्र हैं? टोटल छात्रों की हम बात करें तो टोटल छात्र हैं आपके पास 60। टोटल छात्र दोस्तों 60 है, जिसमें लड़का लड़की दोनों शामिल होंगे। ठीक है, 60 है, लेकिन ये अपने आप में कितने होंगे दोस्तों? 100% होंगे। इतनी बात दोस्तों समझ में आई। 10, 20, 50, 40 कितने भी हों वो अपने आप में 100% होते हैं। अब 100% में से क्या है? 60% छात्र लड़के हैं। ठीक है दोस्तों, 60% कितने हैं? लड़के हैं, मतलब बॉय।
जब 100 में से 60 परसेंट बॉय हैं तो लड़कियां कितनी होंगी दोस्तों? 40 परसेंट कौन होंगी? गर्ल होंगी। इतनी बात दोस्तों समझ में आ गई, 40 परसेंट गर्ल हैं, ठीक है। अब हमसे क्या कह रहा है कि 25 परसेंट लड़कियां साइकिल द्वारा स्कूल जाती हैं। तो पहले हम लड़कियों की संख्या पता कर लेते हैं। 100 परसेंट में से 40 परसेंट लड़की हैं, 100 परसेंट का मान कितना है दोस्तों? 60 है, ठीक है। लड़कियां कितनी है? 40 परसेंट, तो हम इस 100 का 40 परसेंट निकाल लेते हैं। परसेंट का मतलब दोस्तों बटे में 100, दो जीरो से आपके ये दो जीरो कट जाएंगे, छः का चार से मल्टीप्लाई 24 हो जाएगा। तो लड़कियों की संख्या कितनी है ये आपको पता चल गया, 24 है। लड़कियों की संख्या दोस्तों कितनी है? 24 है। अब इस 24 में से क्या होता है कि 25 परसेंट लड़कियां साइकिल द्वारा स्कूल जाती हैं, तो ऐसी लड़कियों की संख्या कितनी है जो साइकिल से स्कूल नहीं जाती हैं? लड़कियों की संख्या कितनी है दोस्तों? 24 है। तो जो लड़कियों की संख्या है वो अपने आप में क्या होगी? 100 परसेंट होगी। अब इस 100 परसेंट में से क्या होता है कि 25 परसेंट लड़कियां, कितनी? 25 प्रतिशत लड़कियां साइकिल से स्कूल जाती हैं। तो बिना साइकिल से स्कूल जाने वाली कितनी होंगी दोस्तों? 75 परसेंट होंगी। टोटल लड़की हमारे पास 100 परसेंट है, 100 में से 25 परसेंट तो साइकिल से स्कूल जाती हैं। तो ऐसी लड़कियों की संख्या कितनी है जो साइकिल से स्कूल नहीं जाती? जो साइकिल से स्कूल नहीं जाती वो कितनी लड़कियां हैं? 75 परसेंट हैं। तो आप क्या करेंगे, 100 का पूरा 75 परसेंट निकाल लीजिए। 100 परसेंट का मान कितना है दोस्तों आपके पास? 24 है। साइकिल से स्कूल नहीं जाती हैं, कितनी नहीं जाती? 75 परसेंट। तो इस 24 का सीधा 75 परसेंट निकाल लीजिए। परसेंट का मतलब बटे में 100 होता है। 25 से कटाएंगे 3 बार में, 25 से कटाएंगे दोस्तों 4 बार में, 4 से 24 कटेगा 6 बार में, 6 त्रिक का कितना हो जाएगा? 18। तो 18 लड़कियां ऐसी हैं जो साइकिल से स्कूल नहीं जाती हैं। क्लियर? 18 हो जाएगा सही आंसर सी ऑप्शन। अगर पूछ लेता साइकिल से स्कूल जाती है कितनी है, तो दोस्तों टोटल लड़कियां तो 24 हैं, 24 में से 18 ऐसी हैं जो साइकिल से नहीं जाती, तो जो साइकिल से जाती हैं वो कितनी हुई? वो 6 हुई। 6 लड़कियां ऐसी हैं जो साइकिल से स्कूल जाती हैं और जो साइकिल से स्कूल नहीं जाती हैं वो 18 हैं। बात समझ में आ गई दोस्तों? उम्मीद करता हूं सभी को प्रश्न अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक कक्षा में एक विद्यार्थी ने 25 अंकों में से 22 अंक प्राप्त किए, विद्यार्थी के अंकों का प्रतिशत क्या है? यह प्रश्न भी 2017 का है और इससे आसान प्रश्न आप तक आज तक आपने नहीं देखा होगा। बचपन में आपने टेस्ट भी बहुत दिए होंगे, जैसे कि आपसे कह दिया होगा भाई 25 नंबर का टेस्ट है, 25 में से कितने आए हैं आपके? 22 आए हैं। टेस्ट कितने नंबर का है? 25 नंबर का टेस्ट है। 25 में से कितने प्राप्त किए हैं? 22 प्राप्त किए हैं। क्लियर है? लेकिन यही हमसे क्या पूछा है? प्रतिशत में पूछा है यही, ठीक है। तो प्रतिशत के लिए दोस्तों 100 से मल्टीप्लाई नहीं कर दोगे आप। अब 25 से जब 100 को कटा देंगे तो 4 बार में कटेगा, 22 चौके कितना हो जाएगा? 88 हो जाएगा। तो 88% है। हो गया आपका आंसर पहला ऑप्शन। ये प्रश्न तो सबसे आसान था, ऐसे तो प्रश्न आपने बचपन में भी खूब किए होंगे टेस्टों में। टेस्टों में ऐसे ही तो पूछा जाता है कि 25 नंबर का टेस्ट है, किसी ने कितने प्राप्त किए? 10 प्राप्त किए, 10 ऊपर लिखे जाएंगे। किसी ने 15 प्राप्त किए, ऊपर लिखे जाएंगे 25 में से। आपने 22 प्राप्त किए हैं तो ऊपर लिखे जाएंगे। लेकिन प्रतिशत में पूछा है तो 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, कैलकुलेशन कर लिया, आंसर आ गया। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, यदि एक छात्र के अंक में 25% की वृद्धि हो गई, एक छात्र के अंक दोस्तों पहले कितने होंगे? 100% होंगे, और 25% की जब वृद्धि हो गई तो कितने हो जाएंगे? 125% हो जाएंगे। इतनी बात समझ में आई। तो उसके टेस्ट में उसका स्कोर 75 हो गया, उसका वास्तविक स्कोर कितना है? पहले उसके छात्र के 100% थे, 25% की वृद्धि हुई तो 125 हो गए, और उसका स्कोर कितना हो गया? स्कोर हो गया दोस्तों कितना? 75 का स्कोर हो गया। क्लियर है? 75 का स्कोर हो गया। आपसे क्या पूछ रहा है? वास्तविक स्कोर। वास्तविक मतलब पहले 100% का मान पूछ रहा है, ठीक है। 100% का मान पूछ रहा है तो ऊपर 100 रखिए, बटे में कितना रखेंगे? ये 125 रख देंगे, कटा लीजिए, आंसर आ गया। 25 से कटेगा 4 बार में, 25 से कटेगा 5 बार में, 5 से 75 को कटा दो 15 बार में, 15 चौके कितना होता है? 60 होता है। तो जो वास्तविक स्कोर था वो कितना था? 60 था, लेकिन बढ़ के कितना हो गया था? 75 हो गया था बढ़ने के बाद, लेकिन वास्तविक में कितना था? 60 था। ये आपका आंसर है। पहला ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक कक्षा में आयोज-, आयोजित परीक्षा में एक छात्र ने 25 अंकों में से 9 अंक प्राप्त किए। 25 अंकों में से कितने प्राप्त किए हैं दोस्तों? 9 अंक प्राप्त किए, ठीक है। छात्र के द्वारा प्राप्त अंकों को प्रतिशत में व्यक्त करें। दोस्तों 25 अंक में से 9 प्राप्त किए हैं। अब हमसे कह रहा प्रतिशत में व्यक्त करने के लिए, तो प्रतिशत में व्यक्त करने के लिए क्या करेंगे? 100 से मल्टीप्लाई नहीं कर देंगे, अभी अभी तो यही प्रश्न बताया है। तो 25 से कटा दो 4 बार में, 9 चौके कितना हो जाएगा? 36। 36% आपका आंसर हो गया। और ये प्रश्न पूछा है RRB NTPC 2017 में, ज़्यादा पुराना प्रश्न नहीं है दोस्तों, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो 36% किस ऑप्शन में है? बी ऑप्शन में है। बी ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, एक छात्र ने 6 विषयों में 470 अंक प्राप्त किए। यदि प्रत्येक विषय के अंक 100 हैं, प्रत्येक विषय के मतलब एक विषय के अंक कितने हैं? 100।
ठीक है, तो टोटल छह विषयों की बात है, तो टोटल छह विषय में कितने अंक हो जाएंगे? 600 हो जाएंगे। इतनी बात समझ में आ गई। तो हमसे क्या पूछ रहा है, उसके अंकों का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। छह विषयों में 470 अंक प्राप्त किए, छह विषय में, छह विषय मतलब 600 अंकों में से कितने प्राप्त किए हैं उसने? 470 अंक प्राप्त किए हैं। कितने में से? 600 में से। और हमसे क्या पूरा, यही हमें प्रतिशत में बताना है। तो प्रतिशत में बताना है दोस्तों, तो 100 से मल्टीप्लाई नहीं कर देंगे, आंसर आ जाएगा। दो जीरो से तो आपके दो जीरो ये कट गए, अब 6 से डिवाइड दे दो, इसमें आंसर आ गया। ठीक है दोस्तों, तो 6 से डिवाइड देंगे, छः सत्ते बयालीस कटेगा, छः सत्ते बयालीस तक कट गया तो कितना बचेगा? 5, 5 में एक जीरो कितना हो जाएगा? 50। ठीक है, छः अट्ठे अड़तालीस कटेगा, 50 में से 48 तक कट गया, कितना बचेगा दोस्तों? 2 बचेगा, नहीं जाएगा तो यहाँ पर दशमलव हो जाएगा, नहीं जाएगा दशमलव हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा? 20। 6 में 20 से बाप देंगे कितनी बार जाएगा? छः त्रिक का अठारह। क्लियर है, 2 बचेगा, फिर से 20, फिर से छः त्रिक का अठारह, तो ये ऐसे ही चलता रहेगा। तो 78.33 ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। 78.33 किस ऑप्शन में है? सी ऑप्शन में दे रखा है दोस्तों, सी ऑप्शन आपके क्वेश्चन का सही आंसर है। मैं उम्मीद करता हूं सभी की समझ में प्रश्न बहुत ही अच्छे तरीके से आ रहे होंगे। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, राम की वार्षिक आय 24 लाख रुपए है, मतलब राम एक साल में 24 लाख रुपए कमाता है और प्रत्येक महीने वह अपने वाहन के लिए चालीस हजार रुपये की ईएमआई का भुगतान करता है। उसकी मासिक आय का कितने प्रतिशत ईएमआई में व्यय करता है? यह प्रश्न भी 2018 का है। देखिए दोस्तों, वो एक साल में कितना कमाता है? एक साल में कमाता है 24 लाख। क्लियर दोस्तों, कितना कमाता है? एक साल में कमाता है 24 लाख। तो ये तो दे रखा है एक साल का, और यहां पर प्रत्येक महीने की बात कर रहा है, एक साल का दे करके एक महीने की बात कर रहा है। तो ये जो कमाई है एक साल की है, तो एक महीने के निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? 12 से डिवाइड देना पड़ेगा। तो 12 से कटा देंगे, 12 दूने का 24 और ये 5 जीरो मतलब 2 लाख रुपए। तो उसकी एक महीने की कमाई कितनी है? 2 लाख है। एक महीने की कमाई कितनी है? 2 लाख है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, एक महीने की कमाई कितनी है दोस्तों? 2 लाख है। इस 2 लाख में से एक महीने में वो कितने कमाता है? 2 लाख। और एक महीने में अपने वाहन के लिए कितने की ईएमआई भर देता है? चालीस हजार। 2 लाख में से कितने की ईएमआई भर देता है दोस्तों? वो भर देता है चालीस हजार की ईएमआई। 2 लाख में से चालीस हजार की ईएमआई भर देता है। ठीक है, लेकिन यही हमसे क्या पूछ रहा है? प्रतिशत में पूछ रहा है। रुपए में तो वो भर रहा है चालीस हजार की ईएमआई, लेकिन कितने प्रतिशत की भर रहा है वो पूछ रहा है प्रतिशत में। तो प्रतिशत में निकालने के लिए 100 से मल्टीप्लाई नहीं कर देंगे, आंसर आ जाएगा। देखिए ऊपर कितने जीरो हैं? 4, तो 4 जीरो से दोस्तों 4 जीरो यहां पर कट गए।
चार पच्चे बीस कट गया, पाँच से सौ कटेगा बीस बार में, तो बीस प्रतिशत हो जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर। ठीक है, कितने प्रतिशत की ईएमआई भरता है वो, वो दोस्तों बीस प्रतिशत ईएमआई भरता है हर महीने। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर। उम्मीद करता हूं सभी की समझ में प्रश्न अच्छे तरीके से आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति ऋण अदायगी के लिए प्रति माह आठ हज़ार नौ सौ साठ रुपये है, जो उसके मासिक वेतन का अट्ठाईस परसेंट है। उसके मासिक वेतन की गणना करें। जो भी दोस्तों उसका मासिक वेतन होगा अपने आप में हंड्रेड परसेंट होगा, लेकिन अट्ठाईस परसेंट का मान दे रखा है कितना, आठ हज़ार नौ सौ साठ। अट्ठाईस परसेंट का मान दोस्तों कितना है, आठ हज़ार नौ सौ साठ। तो एक परसेंट का मान दोस्तों कितना हो जाएगा, निकाल लीजिए आठ हज़ार नौ सौ साठ और ये अट्ठाईस कहाँ जाएगा दोस्तों, बटे में आ जाएगा। अब इसे कटाएंगे, सात से कटेगा सात चौके अट्ठाईस, और सात से इसे कटाएंगे ये कटेगा सात एकम सात, एक बचेगा उन्नीस, सात दूने का चौदह, ठीक है, सात दूने का चौदह, पाँच बचेगा छप्पन, सात अट्ठे छप्पन और एक ही जीरो कट गया। अब चार से इसे कटा लीजिए, चार त्रिक का बारह, चार दूने का आठ और एक ही जीरो, तो एक परसेंट का मान कितना निकल के आ गया, एक परसेंट का मान निकल के आ गया तीन सौ बीस। आपसे क्या पूछ रहा, मासिक वेतन, वेतन क्या होता है दोस्तों, हंड्रेड परसेंट होता है, क्लियर है। जब एक परसेंट का मान तीन सौ बीस तो हंड्रेड परसेंट का मान कितना होगा, तीन सौ बीस का मल्टीप्लाई कर देंगे आप हंड्रेड से, आंसर आ जाएगा। बत्तीस का मल्टीप्लाई एक में करो कितना हो जाएगा, बत्तीस रहेगा, एक जीरो दो जीरो तीन जीरो, तीन जीरो लगा दीजिए तो आपका आंसर कितना हो गया, बत्तीस हजार। उसका मासिक वेतन कितना है, बत्तीस हजार है। ये आपके प्रश्न का दोस्तों सही आंसर हो गया पहला ऑप्शन। तो मैं उम्मीद करता हूं सभी को क्वेश्चन अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, एक कर्मचारी के वेतन में तीस परसेंट की वृद्धि की गई, पहले उसका वेतन कितना होगा हंड्रेड परसेंट, तीस परसेंट की वृद्धि की गई तो एक सौ तीस परसेंट हो गया, ठीक है। उसका वेतन कितना हो गया नौ सौ दस रुपये, वेतन कितना हो गया दोस्तों नौ सौ दस रुपये। जब उसके वेतन में तीस परसेंट की वृद्धि हो गई तो उसका वेतन कितना हो गया नौ सौ दस रुपये हो गया। कब? वृद्धि होने के बाद में। लेकिन वो क्या पूछ रहा है, बढ़ोतरी होने से पहले उसका वेतन क्या था, हंड्रेड परसेंट का मान पूछ रहा है। तो इस नौ सौ दस का हंड्रेड परसेंट का मान पूछा तो हंड्रेड रखेंगे ऊपर और बटे में क्या आ जाएगा एक सौ तीस। ऐसा ही प्रश्न अभी अभी मैंने कराया था, ठीक है दोस्तों, अभी अभी कराया है ऐसा ही प्रश्न, तो समझने में कोई भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ मैं कटाऊंगा जीरो से, ये जीरो कट जाएगा, तेरह सत्ते इक्यानवे कट जाएगा, सात का मल्टीप्लाई कीजिए एक से सात एक कम सात और दो जीरो सात सौ। तो उसका जो पहले का वेतन था, पहले का वेतन था वो था सात सौ, लेकिन जब तीस परसेंट की वृद्धि हो गई तो फिर वेतन कितना हो गया उसका नौ सौ दस रुपये हो गया। पहले का कितना था सात सौ था, तो सी ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, चौंतीस का पंद्रह परसेंट क्या है? 2017 में पूछा है चौंतीस का पंद्रह परसेंट। तो दोस्तों चौंतीस का सीधा सीधा पंद्रह परसेंट पूछ रहा है तो पंद्रह परसेंट निकाल दो। परसेंट का मतलब होता है बटे में सौ। इसी को कटा लेना है, आंसर आ जाएगा। पाँच से कटाऊंगा तीन बार में, इसे पाँच से कटाऊंगा दोस्तों ये कटेगा बीस बार में, ठीक है। ये बीस बार में कट गया। अब दोस्तों मैं इसे कटाऊंगा, दो से कटा लूं इसे, ये दो से कट जाएगा दस बार में, दो से इसे कटा दूं सत्रह बार में कट जाएगा। सत्रह तीन का मल्टीप्लाई कर दो, सत्रह त्रिक का कितना होता है, इक्यावन होता है, और बटे में कितना है, बटे में है दोस्तों आपका दस। अब एक जीरो है बटे में तो एक संख्या बाद दशमलव लग जाएगा, दस दस से डिवाइड करेंगे तो एक संख्या बाद दशमलव लग जाएगा, तो पाँच दशमलव एक ये हो जाएगा आपके प्रश्न का सही आंसर। क्लियर है? पहला ऑप्शन हो जाएगा आपके प्रश्न का दोस्तों सही आंसर। तो मैं उम्मीद करता हूं सभी को क्वेश्चन बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आगे होंगे। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।